दोस्तों नमस्कार, आज अपना जो टॉपिक है वह Maurya samrajya है। Maurya samrajya पर आधारित सारे के सारे प्रश्न उत्तर कंप्लीट करवाए जाएंगे। यह क्लास इंपॉर्टेंट है टीजीटी पीजीटी के लिए, यूपीएसएसएससी के अंतर्गत जितने भी एग्जाम्स होते हैं उसके लिए, एसएससी के अंतर्गत जो भी एग्जाम्स होते हैं उसके लिए, और डियर स्टूडेंट्स ये यूपीपेट के लिए भी बहुत अधिक लाभदायक है। तो आइए डियर स्टूडेंट्स अब स्टार्ट करते हैं Maurya samrajya पर आधारित प्रश्न उत्तर की सीरीज। आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन है, आप लोग देख पा रहे होंगे, देखिए क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है, कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने निम्नलिखित किस धर्म को अंगीकार कर लिया था? ऑप्शन है फर्स्ट जूडिज्म, सेकंड बौद्ध, थर्ड है हिंदू, फोर्थ है जैन। तो आपको बताना है इसमें में से किस धर्म को उन्होंने स्वीकार किया था कलिंग विजय के बाद। तो आपको बता दें इसका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा बौद्ध धर्म। क्या हो जाएगा? हो जाएगा बौद्ध धर्म। देखिए दोस्तों, कलिंग विजय के पश्चात सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म को अपना लिया था। अशोक के तेरहवें अभिलेख के अनुसार उसने अपने राज अभिषेक के आठ वर्ष बाद कलिंग युद्ध लड़ा था। कलिंग विजय उसकी आखिरी विजय थी। यह युद्ध दो सौ बासठ से दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में लड़ा गया था। कलिंग युद्ध Maurya samrajya के पतन का एक कारण भी माना जाता है। अब हम लोग देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपके सामने है दो नंबर, देखिए क्या है। मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र किस शासक ने पहली बार जीते? हर्ष, स्कंदगुप्त, विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त मौर्य। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। क्या हो जाएगा? चंद्रगुप्त मौर्य इसका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य ने एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की थी। यह साम्राज्य उत्तर पश्चिम में ईरान से लेकर दक्षिण में उत्तरी कर्नाटक एवं पूर्व में मगध से लेकर पश्चिम में सोपारा तथा सौराष्ट्र तक फैला हुआ था। तीन सौ पाँच ईसा पूर्व में यूनानी शासक सेल्यूकस एवं चंद्रगुप्त के मध्य युद्ध हुआ था, जिसमें संभवतः सेल्यूकस पराजित हुआ था और विजय किसकी हुई थी? चंद्रगुप्त मौर्य की।
अब अपने पास जो प्रश्न है वह थर्ड नंबर है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। देखिए क्या है, निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? तो ऑप्शन आपके सामने चार हैं, अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार और कुणाल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। क्या हो जाएगा? चंद्रगुप्त मौर्य इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रथम मौर्य शासक चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी या दक्षिण दक्षिण पर या दक्कन पर विजय प्राप्त की थी। यूनानी लेखक जस्टिन ने लिखा है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनी छह लाख सेना को लेकर समस्त भारत को रौंद डाला था। किसने लिखा है? जस्टिन ने लिखा है। ये एक यूनानी लेखक थे। अब अपने पास प्रश्न है चार नंबर, देखते हैं क्या है। प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया कनिष्क द्वारा, हर्ष द्वारा, चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा, समुद्रगुप्त द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। क्या हो जाएगा? चंद्रगुप्त मौर्य। देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य भारत के महानतम सम्राट थे। इन्होंने Maurya samrajya की स्थापना भी की थी। चंद्रगुप्त पूरे भारत को एक साम्राज्य के अधीन लाने में सफल रहे थे। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है अपने पास पाँच नंबर, किस ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य के लिए वृषल अर्थात निम्न कुल शब्द का प्रयोग किया गया है? ब्राह्मण साहित्य, जैन साहित्य, मुद्रा राक्षस या बौद्ध ग्रंथ। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा मुद्रा राक्षस। क्या हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य के लिए मुद्रा राक्षस में वृषल या निम्न कुल का उपनाम भी प्रयोग किया गया है। अर्थात इनको बताया गया है कि इनका जो संबंध था वह निम्न कुल से था। अब देखते हैं अगला प्रश्न जो कि छह नंबर है। अशोक ने अपने राज अभिषेक के चौथे वर्ष में निग्रोध के प्रभाव से प्रभावित होकर किससे बौद्ध धर्म की शिक्षा या दीक्षा ली थी? नागार्जुन से, निग्रोध से, उपगुप्त से या इनमें से कोई नहीं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड है। ऑप्शन आप थर्ड देख पा रहे होंगे, उपगुप्त। देखिए, उप जो उपगुप्त थे वह एक प्रसिद्ध बौद्ध भिक्षु थे। कौन थे? एक प्रसिद्ध बौद्ध भिक्षु थे। इन्हें अल छड़क बुद्ध भी कहा जाता था। अगर उपगुप्त का बाई चांस आपसे दूसरा नाम पूछा जाए तो आप बता सकते हैं कि अल छड़क भी इनको कहते थे।
आपके सामने प्रश्न है सात नंबर, देखते हैं क्या है। अशोक का अभिलेख भारतीय उपमहाद्वीप के बाहर भी पाया गया है, निम्नलिखित में से किस देश में यह पाया गया है? अफगानिस्तान, चीन, बर्मा और नेपाल। चार देशों के नाम है, नेपाल है, बर्मा है, चीन है, अफगानिस्तान है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अफगानिस्तान। क्या हो जाएगा? अफगानिस्तान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अफगानिस्तान की राजधानी क्या है दोस्तों? काबुल है और यह 106 किलोमीटर के साथ भारत से सीमा साझा करता है। देखिए, अशोक के अभिलेखों में शाहनाज गढ़ी एवं मानसेहरा जो कि पाकिस्तान में है, के अभिलेख खरोष्टी लिपि में उत्कीर्ण हैं, अर्थात जो भी इसमें लिखा हुआ है खरोष्टी लिपि में लिखा हुआ है। तक्षशिला एवं लगमान जो कि काबुल के समीप अफगानिस्तान अभिलेख आरमाइक एवं ग्रीक में उत्कीर्ण है। इसके अतिरिक्त अशोक के समस्त शिलालेख लघु शिला स्तंभ लेख एवं लघु लेख ब्राह्मी लिपि में उत्कीर्ण हैं। तो इसका करेक्ट आंसर मैंने आपको बता दिया है, क्या फर्स्ट ऑप्शन है। अब अपने पास जो प्रश्न है वह आप लोग देख पा रहे होंगे, आठ नंबर है। विष्टि, विष्टि क्या है? वैवाहिक अनुष्ठान है, बेगारी है, प्रांत है या जिला है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेगारी है। क्या है? बेगारी, अर्थात सेकंड ऑप्शन। चलिए थोड़ी सी इसके बारे में जानकारी लेते हैं। उत्तर भारत में प्राचीन भारतीय कृषि जन व्यवस्था एवं राजस्व संबंधी पारिभाषिक शब्दावली के अनुसार विष्टि से अभिप्राय है बंधुआ मजदूरी। विष्टि शब्द का ही दोस्तों मतलब होता है बंधुआ मजदूरी। बिना मजदूरी के श्रमिक करों के बदले का जो काम कर क्या करते हैं, वह काम करते रहते हैं, अर्थात उन्हें कोई भी पैसा नहीं मिलता है, वो सिर्फ काम करते रहते हैं। इसी को विष्टि या बंधुआ मजदूरी भी कहते हैं। अब अपने पास प्रश्न है नौ नंबर, देखते हैं क्या है। किसके शासनकाल में डाईमेकस या डीमेकस जिसको कहते हैं भारत आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के समय में, बिंदुसार के समय में, अशोक के समय में या कनिष्क के समय में? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड ऑप्शन बिंदुसार के समय। देखिए, डाईमेकस सीरिया नरेश अंतियोकस का राजदूत था, वह बिंदुसार के शासनकाल में भारत आया था।
अब देखते हैं प्रश्न दस नंबर, देखिए क्या है। कौटिल्य चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? समुद्रगुप्त द्वितीय का, चंद्रगुप्त मौर्य का, अशोक का या अजातशत्रु का? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। क्या हो जाएगा? चंद्रगुप्त मौर्य जो कौटिल्य चाणक्य थे, ठीक है, ये किसके महामंत्री थे? चंद्रगुप्त मौर्य के थे। अब आप लोग प्रश्न नंबर ग्यारह देख पा रहे होंगे, देखिए क्या है। विशाख दत्त के प्राचीन भारतीय नाटक मुद्रा राक्षस की विषय वस्तु क्या थी? अर्थात जो नाटक मुद्रा राक्षस है उसमें विषय क्या था, किस टॉपिक पे चर्चा हुई थी? ऑप्शन आपके सामने फर्स्ट है प्राचीन प्राचीन हिंदू जनश्रुति के देवताओं और राक्षसों के बीच संघर्ष के बारे में। सेकंड ऑप्शन है एक आर राजकुमार और एक कबीलाई महिला की प्रेम कथा के बारे में। ऑप्शन थर्ड है आपके सामने दो आर कबीलों के बीच सत्ता के संघर्ष की कथा के बारे में। फोर्थ ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य के समय में राज दरबार की दुर्भिसंधियों के बारे में, दुर्भिसंधियों के बारे में। तो आपको बताना है इसका करेक्ट आंसर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। क्या हो जाएगा? फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए थोड़ी सी और जानकारी देते हैं। मुद्रा राक्षस संस्कृति का, संस्कृत का ऐतिहासिक नाटक है जिसके रचयिता विशाख दत्त हैं। इसकी रचना चौथी शताब्दी में हुई थी। इसमें चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य संबंधी ख्यात व्रत के आधार पर चाणक्य की राजनीतिक सफलताओं का अपूर्व विश्लेषण मिलता है। अब प्रश्न अपने पास है बारह नंबर, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। देखिए क्वेश्चन है, अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा क्या है? अर्थात किस भाषा का प्रयोग अशोक के शिलालेखों में किया गया था? क्वेश्चन है बारह नंबर। संस्कृत का, प्राकृतिक का, प्राकृतिक या पाली का या हिंदी का? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्राकृतिक। क्या हो जाएगा? प्राकृत जो भाषा थी उनकी, प्राकृत जो भाषा थी उसका इनके स्तंभों में उपयोग किया गया है। देखिए दोस्तों, अशोक के शिलालेख प्राकृत भाषा में लिखे गए हैं तथा इनकी लिपि ब्राह्मी व खरोष्ठी है। अगर बाई चांस आपसे पूछा जाए इसकी लिपि क्या थी, तो ब्राह्मी व खरोष्ठी। मध्यकालीन भाषाओं को संयुक्त रूप से प्राकृत भाषा कहा जाता है, जिसमें से मगधी भाषा अधिकतर शिलालेखों की मुख्य भाषा है तथा ब्राह्मी लिपि के प्रयोग से लिखी गई है।
अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपके पास है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से हमें मिलाना है। देखिए सूची फर्स्ट में चंद्रगुप्त, बिंदुसार, अशोक और चाणक्य दिए गए हैं। सूची सेकंड में है पियदस्सी, सेंड्रोकोटम, अमित्रघात, विष्णुगुप्त, अर्थात ये सभी के उपनाम दिए गए हैं। तो आपको बताना है इसका करेक्ट आंसर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। क्या हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी आपको हम सब मिलाकर दिखाते हैं अभी, देखिए। चंद्रगुप्त मौर्य, जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं इनको क्या सेंड्रोकोटम भी कहा जाता था, अर्थात इसके सामने आप दो लिख सकते हैं, ठीक है, टू लिख सकते हैं। अब बात करेंगे बिंदुसार की, तो बिंदुसार को जो दोस्तों कहा जाता था वह अमित घात कहा जाता था। क्या लिखेंगे? इसके नीचे थर्ड लिख सकते हैं। क्लियर दोस्तों? अब देखना हमें कि जो अशोक है, अशोक को क्या कहा जाता था, तो इनको पियदस्सी या प्रियदर्शनी भी कहते थे। तो अशोक के सामने आप एक लिख सकते हैं, ठीक है। अब बचे चाणक्य। चाणक्य, अच्छा डी के सामने आप फोर्थ लिख सकते हैं। देखिए चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोटम कहते थे, इनका उपनाम था। और जो बिंदुसार है इसको कहते थे अमित्रघात, और अशोक को कहते थे पियदस्सी, और चाणक्य को विष्णुगुप्त भी कहते थे। तो दोस्तों अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला क्वेश्चन है आपके सामने चौदह नंबर। देखिए क्या है, अशोक के अधिकांश अभिलेख किस भाषा व लिपि में हैं? देखिए दोस्तों ऑप्शन आपके सामने प्राकृत व ब्राह्मी, संस्कृत व ब्राह्मी, पाली व ब्राह्मी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट इसका करेक्ट हो जाएगा। अशोक के सभी शिलालेख प्राकृतिक भाषा में हैं। उस वक्त सभी भारतीयों की भाषा प्राकृतिक ही थी, परंतु पश्चिम एशिया, इराक, सीरिया जैसे कौन-कौन से देश आ जाएंगे पश्चिम एशिया में, इराक और सीरिया आदि से आकर भारत में बसे आर्यों की भाषा क्या थी? संस्कृत थी। कहा जाता है कि आर्य जो हैं वह मध्य एशिया से आए थे। फिलहाल जो अपना क्वेश्चन है उसका जो करेक्ट आंसर है फर्स्ट ऑप्शन है प्राकृत व ब्राह्मी। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पंद्रह नंबर है, किस ग्रंथ में शूद्रों के लिए आर शब्द का प्रयोग हुआ है? अर्थशास्त्र, मुद्रा राक्षस, अष्टाध्यायी, व्रत कंथा मंजरी।
व्रत कथा मंजरी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए, अर्थशास्त्र कौटिल्य या चाणक्य चौथी सदी ईसा पूर्व में द्वारा रचित संस्कृत का एक ग्रंथ है। इसमें राज्य व्यवस्था, कृषि, न्याय एवं राजनीति आदि के विभिन्न पहलुओं पर विचार किया गया है। अपने तरह का, जिसे आप कह सकते हैं राज्य प्रबंधन विषयक, ये एक प्राचीनतम ग्रंथ है। इसकी शैली उपदेशात्मक और सलाहात्मक है। तो क्या है इसका करेक्ट आंसर? आपको मिल गया फर्स्ट ऑप्शन। अब प्रश्न आपके सामने है सोलह नंबर, अशोक के काल में कौन सी लिपि दक्षिण भारत में प्रवर्तित हुई थी? ब्राह्मी, अरमाइक, खरोष्टी या यूनानी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, ब्राह्मी। देखिए, अशोक के समस्त शिलालेख, लघु शिला स्तंभ लेख एवं लघु लेख ब्राह्मी लिपि में उत्कीर्ण हैं। अशोक का इतिहास भी हमें इन अभिलेखों से प्राप्त होता है। देखते हैं अगला प्रश्न अपने पास सत्रह नंबर है। देखिए क्या है, निम्नलिखित में कौन अवरोही क्रम में जिला स्तर के अधिकारियों का नाम बताता है? डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो ऑफिसर्स उस समय थे उनका अवरोही क्रम, अवरोही क्रम होता बड़े से छोटी की ओर, आरोही क्रम होता छोटे से बड़े की ओर। तो इसमें हमें अवरोही क्रम है अर्थात बड़े से छोटे की ओर। देखिए फर्स्ट ऑप्शन प्रादेशिक राजुक युक्तक, सेकंड ऑप्शन है राजुक युक्तक प्रादेशिक, थर्ड ऑप्शन है प्रादेशिक युक्तक राजुक और फोर्थ ऑप्शन युक्तक प्रादेशिक राजुक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट इसका दोस्तों क्लियर हो जाएगा। देखिए जो प्रादेशिक होता था उसे जिलाधिकारी कह सकते हैं, जो आज के युग में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या डीएम कहलाते हैं। यह अर्थव्यवस्था का एक प्रतिष्ठा होता था। राजूक भूमि की पैमाइश करने वाला एक न्यायिक अधिकारी होता था और जो युक्त या युक्तक जो होता था वह भी एक जिले का ही अधिकारी होता था। अब आपके सामने प्रश्न है अठारह नंबर, अशोक का समकालीन तुर्मय कहाँ का राजा था? मिस्र, कोरिंथ, मेसोडोनिया, सीरिया, बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट क्लियर हो जाएगा, मिस्र। देखिए तो आप लोग करेक्ट आंसर देख पा रहे हैं, क्या है? ऑप्शन फर्स्ट है। देखिए थोड़ी सी व्याख्या समझ लेते हैं। अशोक का समकालीन तुर्मय मिस्र का शासक था। इसके अतिरिक्त अशोक के तेरहवें अभिलेख में समकालीन विदेशी शासकों में श्रीन के अलिक सुंदर, सीरिया का अंतियोक, एप्रेस के शासक मग एवं मैसेडोनिया के शासक अंतिकिनी का भी उल्लेख मिलता है। अब देखेंगे हम लोग अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर। देखिए क्या है, निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है या कौन सा था? मौर्य, गुप्त, कुषाण, कर्ण। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट मौर्य हो जाएगा। देखिए मौर्य साम्राज्य सबसे प्राचीनतम है जितने ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मुद्रा राक्षस का लेखक निम्न में से कौन है? अश्वघोष, विशाखदत्त, कालिदास या भास? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सेकंड विशाखदत्त। देखिए मुद्रा राक्षस संस्कृत का ऐतिहासिक नाटक है जिसके रचयिता विशाखदत्त हैं। इसकी रचना चौथी शताब्दी में हुई थी। इसमें चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य संबंधी ख्यात वृत्त के आधार पर चाणक्य की राजनीतिक सफलताओं का अपूर्व विश्लेषण मिलता है। अब अपने पास जो प्रश्न है वह 21 नंबर है। देखते हैं क्या है। वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है वह कौन सा है? दिव्यावदान, अर्थशास्त्र इंडिका या अशोक के शिलालेख। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंडिका। कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। देखिए दोस्तों, पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन इंडिका में है। मेगस्थनीज या जिसको आप मेगास्थनीज भी कहते हैं कि इंडिका के अनुसार मौर्य काल में पाटलिपुत्र प्रशासन का दायित्व तीस नागरिकों की सभा पर था, जो पांच-पांच सदस्यों की छह समितियों में संगठित थी। मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र को पालीब्रोथा भी कहा है। अगर आपसे पूछा जाए मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र को किस और नाम से आ, कहा है या किस नाम से बोला है, तो वह पालीब्रोथा भी इन्होंने इसको कहा है।
अब आगे बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है वह बाईस नंबर है, देखते हैं क्या है। केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है। देखिए ऑप्शन फर्स्ट है मस्की का लघु स्तंभ, सेकंड ऑप्शन है रुमिन देई स्तंभ, थर्ड ऑप्शन है क्वीन स्तंभ और फोर्थ ऑप्शन है भाब्रू स्तंभ। तो इसका जो करेक्ट आंसर आ रहा निकल के वह आ रहा है dear student fourth option Bhabru स्तंभ। देखिए दोस्तों, अशोक ने भाब्रू वैराट अभिलेख में स्वयं को देवानम पियदर्शिनो लाजनो मागधो कहा है, जिसका अर्थ देवताओं के प्रियदर्शी राजा मगध है। इस अभिलेख के अनुसार अशोक ने बुद्ध द्वारा प्रतिपादित त्रिरत्न अर्थात बुद्ध, धर्म तथा संघ के प्रति अपनी श्रद्धा भी प्रकट की है। अब आगे बढ़ते हैं। आगे जो अपने पास प्रश्न है वह तेईस नंबर है। देखिए क्या है। अशोक ने दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग को जीतने के बाद क्या किया? ऑप्शन आपके सामने चार हैं। पहला ऑप्शन है अपने राज्य की सीमा बढ़ाई, सेकंड ऑप्शन है विश्व विश्व विजय के लिए निकल पड़ा, थर्ड ऑप्शन है भारी रक्तपात देखकर युद्ध की नीति को सदा के लिए त्याग दिया, फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर आ रहा है निकल के थर्ड ऑप्शन डियर स्टूडेंट। देखिए कलिंग युद्ध बहुत क्रूर था और यह कहा जाता है कि कलिंग युद्ध के दौरान लगभग डेढ़ लाख योद्धा और एक लाख मौर्य योद्धा मारे गए थे। ठीक है, ये आरोप लगाया जा रहा है कि लड़ाई इतनी क्रूर थी कि लड़ाई के परिणाम स्वरूप दया नदी युद्ध के मैदान के बगल में बहने के कारण रक्तपात हो गया। कलिंग के कई हजार पुरुषों और महिलाओं को निर्वासित किया गया। कलिंग के युद्ध के बाद सम्राट सम्राट जो अशोक थे उन्होंने अपने सैन्य आक्रमणों को समाप्त कर दिया और Maurya samrajya की क्षेत्रीय विकास नीति को पूरी तरह से रोक दिया। लड़ाई के बाद अशोक धम्म विजय या धम्म के माध्यम से जीत की धारणा रखते थे। अशोक ने 40 से अधिक वर्षों तक शांति, सद्भाव और संपन्नता के साथ अपने साम्राज्य पर शासन किया था। अब जो अपने पास प्रश्न है आप लोग देख पा रहे होंगे वह है चौबीस नंबर। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है। देखिए सूची फर्स्ट में क्या है, ए बी सी डी दिया गया है, उत्तरापथ, दक्षिणापथ, अवंती राष्ट्र, प्राची या पूर्वी प्रदेश।
सूची सेकंड में तक्षशिला, सुवर्णगिरी, उज्जैनी या पाटलिपुत्र। तो इसका करेक्ट आंसर है वह दोस्तों है ऑप्शन फर्स्ट। क्या है? ऑप्शन फर्स्ट है। अर्थात दोस्तों ये जो प्रश्न आप लोग देख पा रहे होंगे ये पहले से ही सूची के सामने करेक्ट लिखा हुआ है। जैसे उत्तरापथ तक्षशिला फर्स्ट, दक्षिणापथ सुवर्णगिरी, ठीक, उज्जैनी अवंती राष्ट्र थर्ड, और प्राची या पूर्वी प्रदेश पाटलिपुत्र फोर्थ। तो इसका ये करेक्ट आंसर हो गया। अब इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हैं। अपने पास क्वेश्चन है 25 नंबर, 25 नंबर। अशोक के बारे में जानने के लिए महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? आहत मुद्रा, शिलालेख, यूनानी लेख, बौद्ध साहित्य। तो इसका जो करेक्ट आंसर निकल के आ रहा है वह आ रहा ऑप्शन सेकंड, शिलालेख। देखिए अशोक का इतिहास हमें मुख्यतः उनके अभिलेखों से ही ज्ञात होता है। उसके अभी तक 40 से भी अधिक अभिलेख प्राप्त हो चुके हैं। सर्वप्रथम मास्की अभिलेख में अशोक का नाम मिलता है। यह अभिलेख आंध्र प्रदेश राज्य के रायचूर जिले में स्थित है। कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश के रायचूर जिले में स्थित है। गुर्जरा लेख में भी इसका नाम अशोक मिलता है। कालसी शिलालेख उत्तरांचल राज्य के देहरादून में स्थित है। यह शिलालेख ब्राह्मी लिपि में है। इसकी खोज अठारह सौ सैंतीस में हुई थी। ठीक है, किस सन में हुई थी? अठारह सौ सैंतीस में हुई थी। अब प्रश्न आप लोग देख पा रहे होंगे 26 नंबर है। देखिए क्या है, किस शिलालेख में अशोक की यह घोषणा अंकित है कि किसी भी समय चाहे मैं खाता हूँ या रानी के साथ विश्राम करता हूँ या मैं अपने अंतःशाला में रहूँ, मैं जहाँ भी रहूँ, मेरे महामात्य मुझे सार्वजनिक कार्य के लिए संपर्क कर सकते हैं। दूसरे शिलालेख में, चौथे शिलालेख में, पांचवें शिलालेख में या छठे शिलालेख में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन, छठे शिलालेख में। क्या हो जाएगा? अब देखिए थोड़ी सी जानकारी। देखिए शिलालेख जो छठा शिलालेख था वह सक्रिय प्रशासन एवं सुदृढ़ व्यापार की जानकारी उसमें मिलती है। धम्म महापात्र अधिकारी कभी भी मिल सकता था अथवा किसी भी समय अशोक से मिल सकता था। उस समय में भी जब अशोक अपने शयन कक्ष में हो अथवा निजी कार्यों में व्यस्त हों। अब अपने पास प्रश्न है सत्ताईस नंबर, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। अर्थशास्त्र में उल्लिखित सप्तांग में शामिल थे। फर्स्ट ऑप्शन राजा, क्षेत्र प्रशासन एवं कोष।
सेकंड ऑप्शन है संगीत, नृत्य, राग एवं मल्ल युद्ध। फोर्थ, थर्ड ऑप्शन आपके सामने है मंत्री, असैन्य सेवक, अधीनस्थ, मुद्रा निर्माण से संबंध, कर्मचारी और फोर्थ है राजकुमार, आचार्य, व्यापारी एवं साधु। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। देखिए, कौटिल्य ने सप्तांग सिद्धांत में राज्य के सात अंगों का वर्णन किया है। सप्तांग दो शब्दों से मिलकर बना है, सप्त यानी सात और अंग यानी हिस्से। कौटिल्य ने राज्य के सभी अंगों की तुलना शरीर के अंगों से की है। जिस तरह मानव शरीर का अपना महत्व है जो शरीर को उपयोगी और काम के योग्य बनाता है, इसी तरह कौटिल्य ने राज्य के सात अंगों के महत्व का वर्णन किया है, जो किसी राज्य को चलाने या उसकी रक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब आप सात अंगों के नाम समझ लें। फर्स्ट राजा यानी स्वामी, सेकंड अमात्य यानी मंत्री, थर्ड जनपद, फोर्थ दुर्ग यानी किला, फाइव नंबर कोष, सिक्स नंबर दंड या सेना और सातवां है मित्र। अब आगे बढ़ते हैं। आगे आप लोग क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, ट्वेंटी एट नंबर है। निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवान पियदसी भी था? अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य, गौतम बुद्ध, भगवान महावीर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन अशोक। देखिए, चक्रवर्ती सम्राट अशोक विश्व प्रसिद्ध एवं शक्तिशाली भारतीय मौर्य राजवंश के महान सम्राट थे। सम्राट अशोक का पूरा नाम देवनाम प्रिय अशोक मौर्य था और इसका अर्थ होता राजा प्रियदर्शी देवताओं का प्रिय था। उनका राजकाल जो ईसा पूर्व रहा दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व से 232 ईसा पूर्व तक प्राचीन भारत में था। मौर्य राजवंश के चक्रवर्ती सम्राट अशोक ने अखंड भारत पर राज किया था तथा उनका Maurya samrajya उत्तर में हिंदू कुश की श्रेणियों से लेकर दक्षिण में गोदावरी नदी के दक्षिण तथा मैसूर तक, पूर्व में बांग्लादेश से पश्चिम में अफगानिस्तान, ईरान तक पहुंच गया था। देखिए, उत्तर में हिंदू कुश की श्रेणियों से लेकर दक्षिण में गोदावरी नदी के और, और फिर इसके अलावा यह मैसूर तक, पूर्व में यह बांग्लादेश और पश्चिम में अफगानिस्तान, ईरान तक पहुंच गया था इनका शासन। इसीलिए कहा जाता है इन्होंने अखंड भारत का निर्माण किया था। अब अपने पास प्रश्न है ट्वेंटी नाइन नंबर। देखिए क्या है, निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? कुणाल था, बिंदुसार था, राहुल या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। देखिए, अशोक की मृत्यु के बाद Maurya samrajya राजवंश लगभग 50 वर्षों तक चला। अशोक की मृत्यु दो सौ सैंतीस, दो सौ छत्तीस ईसा पूर्व में लगभग हुई थी। अशोक के उपरांत अगले पाँच दशक तक उनके निर्बल उत्तराधिकारी शासन संचालित करते रहे थे। अब अपने पास क्वेश्चन है तीस नंबर। देखिए, जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह है भास, शूद्रक, विशाख दत्त और अश्वघोष। तो इसका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन थर्ड। क्या हो जाएगा? ऑप्शन थर्ड इसका करेक्ट हो जाएगा। चौथी शताब्दी या शती के उत्तरार्ध तथा पांचवी शती के पूर्वार्ध में विशाख दत्त द्वारा रचित ग्रंथ मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त मौर्य एवं उनके जो गुरु थे चाणक्य के विषय में विशिष्ट जानकारी मिलती है। महाकवि भास द्वारा रचित स्वप्न प्रवास स्वप्न प्रवास वध दत्तम में वत्सराज उदयन एवं चंड प्रद्योत के संबंधों का उल्लेख मिलता है। शूद्रक द्वारा रचित मृच्छकटिकम नाटक से गुप्तकालीन सांस्कृतिक इतिहास की भी जानकारी मिलती है। अश्वघोष के बुद्ध चरितम तथा सौंदर्य सौंदर्य आनंद में कनिष्क के विषय में भी जानकारी मिलती है। अब अपने पास जो क्वेश्चन है वह थर्टी वन है। देखते हैं क्या है। किस अभिलेख से यह साबित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत तक फैला हुआ था? कलिंग अभिलेख से, अशोक का गिरनार अभिलेख से, रुद्रदमन का जूनागढ़ अभिलेख से या अशोक का सोपारा अभिलेख से? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। क्या हो जाएगा? ऑप्शन थर्ड हो जाएगा। देखिए दोस्तों, रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से यह विदित होता है कि वहां पर चंद्रगुप्त मौर्य का प्रभाव था। उसी के अभिलेख से पता चलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने राज्यपाल पुष्पगुप्त वैश्य की सहायता से यहाँ पर सुदर्शन झील का भी निर्माण करवाया था। अब प्रश्न अपने पास थर्टी टू है। देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राजा प्राय जनता के संपर्क में रहता था? चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, बिंदुसार। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अशोक। क्या हो जाएगा? अशोक हो जाएगा।
अब अपने पास क्वेश्चन है थर्टी थ्री, देखिए क्या है, श्रीनगर की स्थापना किस मौर्य शासक ने की थी? अशोक ने, बिंदुसार ने, चंद्रगुप्त ने या दशरथ ने? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट अशोक। देखिए कल्हण के अनुसार श्रीनगर की स्थापना ग्यारह सौ बयासी ईसा पूर्व में, यानी कि आज से लगभग बत्तीस सौ साल पहले अशोक नाम के राजा ने की थी। लेकिन कई इतिहासकार इस अशोक राजा को तेईस सौ साल पहले वाला Maurya samrajya का महान सम्राट, अर्थात कई ऐसे इतिहासकार हैं दोस्तों जो कहते हैं कि तेईस सौ साल या बत्तीस सौ साल पहले वाला Maurya samrajya का महान सम्राट अशोक ही मानते हैं। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न अपने पास थर्टी फोर है, देखते हैं क्या है। निम्नलिखित में से किन किन दक्षिण भारतीय जातियों का उल्लेख अशोक के शिलालेख में किया गया है? चोल, पल्लव, पांड, सतीपुत्र, केरल पुत्र, विष्णु कुंड। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए कौन कौन है। फर्स्ट नंबर है, ठीक है, और फर्स्ट में चोल है, फिर इसके बाद थर्ड है अर्थात पांड है, फिर फोर्थ है जो सती, क्या है, सती पुत्र है, इसके बाद पांचवा है केरल पुत्र, अर्थात चोल, पांड, सती पुत्र और केरल पुत्र। अब आप लोग प्रश्न देख पा रहे होंगे थर्टी फाइव, कौन सी घोषणा युद्ध और हिंसा के प्रति अशोक के आंतरिक दुख को स्पष्ट करता है? गिरनार अभिलेख, मनसेहरा अभिलेख शिलालेख, पांचवा वृहत शिलालेख या कलिंग का पृथक शिलालेख। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ, कलिंग का पृथक शिलालेख। देखिए अशोक का तेरहवां शिलालेख कलिंग युद्ध, अशोक का हृदय परिवर्तन पड़ोसी राजाओं का वर्णन से संबंधित है। अब प्रश्न अपने पास थर्टी सिक्स है। देखिए कौटिल्य द्वारा रचित अर्थशास्त्र कितने अधिकारियों में, अधिकरणों में विभाजित था या अधिकारियों में विभाजित था? ग्यारह, बारह, तेरह, ग्यारह, बारह, चौदह और पंद्रह। करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। क्या हो जाएगा? फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, पुराणों में कौटिल्य का द्विज सर्व श्रेष्ठ ब्राह्मण कहा गया है। अर्थशास्त्र में पंद्रह अधिकरण तथा एक सौ अठारह प्रकरण हैं। छठे अधिकरण में राज्य के सप्तांगों, स्वामी, अमात्य, राष्ट्र, दुर्ग, बल, कोष तथा मित्र के स्वरूप तथा कार्यों का वर्णन मिलता है।
अब आगे हम लोग देखते हैं थर्टी सेवन, बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? स्वर्णगिरी, तक्षशिला, उज्जैन और वैशाली। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सेकंड। देखिए बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? तक्षशिला भेजा था। देखिए थोड़ी सी जानकारी लेते हैं इसके बारे में। अशोक का ज्येष्ठ भाई अर्थात बड़ा भाई सुसीम उस समय तक्षशिला का क्या था? प्रांतपाल था। तक्षशिला में भारतीय यूनानी मूल के बहुत लोग रहते थे, इससे वह क्षेत्र विद्रोह के लिए उपयुक्त था। सुसीम के अकुशल प्रशासन के कारण भी उस क्षेत्र में विद्रोह पनप उठा। राजा बिंदुसार ने सुसीम के कहने पर राजकुमार अशोक को विद्रोह के दमन के लिए वहां भेजा था और वो सफल भी दोस्तों हुए थे। अब अपने पास क्वेश्चन है थर्टी एट, निम्न निम्नांकित में से कौन मौर्य वंश का शासक नहीं है? अजातशत्रु, चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक और बिंदुसार। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा अजातशत्रु। क्या हो जाएगा? अजातशत्रु। देखिए अजातशत्रु लगभग चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व मगध का एक प्रतापी सम्राट और बिंबिसार का पुत्र, जिसने पिता को मारकर राज्य प्राप्त किया था। उसने अंग, लिच्छवी, वज्जी, कोसल तथा काशी जनपदों को अपने राज्य में मिलाकर एक विस्तृत साम्राज्य की भी स्थापना की थी। अब अगला प्रश्न देखते हैं थर्टी नाइन नंबर, मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या था? अर्थशास्त्र, ऋग्वेद, पुराण या इंडिका? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन फोर्थ। क्या हो जाएगा? ऑप्शन फोर्थ क्लियर हो जाएगा। देखिए इंडिया ग्रीक लेखक मेगास्थनीज द्वारा मौर्यकालीन भारत का एक लेख है। यह मूल रूप से प्राप्त नहीं हुई है, परंतु इसके कुछ भाग परवर्ती लेखकों के ग्रंथों से प्राप्त हुए हैं। इनमें डियोडोरस, सुकिलस, स्ट्रैबो जिसको जियोग्राफिका भी कहते हैं, प्लिनी और एरियन, प्लूटार्क, जस्टिन के नाम भी उल्लेखनीय हैं। अब अपने पास प्रश्न है चालीस नंबर, देखते हैं क्या है। बराबर, जिसको गया जिला भी कहते हैं, कि गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय के गृह के रूप में किया था? आजीवकों ने, थारुओं ने, जैनों ने, तांत्रिकों ने। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। देखिए बराबर की गुफाओं का निर्माण अशोक द्वारा तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में बिहार प्रांत के गया जिले में स्थित बराबर चट्टानों को काटकर करवाया गया था।
बराबर पहाड़ी पर स्थित चार में से तीन गुफाओं में अशोक के शिलालेख होने से ज्ञात होता है कि दो गुफाएँ अशोक द्वारा अपने शासनकाल के बारहवें वर्ष और उन्नीसवें वर्ष आजीविकों को दी गई थी। चौथी गुफा में पांचवीं शताब्दी के मौखरी शासक अनंत वर्मा का लेख अंकित है। बराबर की गुफाओं का उपयोग आजीविकों ने आश्रम गृह के रूप में किया है। दोस्तों, तो यह थी Maurya samrajya पर आधारित फर्स्ट सीरीज। जल्दी आपको सेकंड सीरीज मिलेगी, बट आपको दोस्तों इस सीरीज को फटाफट लाइक करना है, शेयर करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।